Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं जूनियर अकाउंटेंट का प्रीवियस ईयर का पेपर। इसमें हम अकाउंट्स के दोस्तों 50 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम जो है अकाउंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों जो JOA Accounts 932 का जो एग्ज़ाम है वो जल्द ही आने वाला है। तो दोस्तों अब तक आपकी तैयारी हो गई होगी, तो ये आ-, आपका, आपके लिए एक मॉक टेस्ट रहने वाला है। आप अपने आप को टेस्ट करें कि आपकी जो तैयारी है वो कैसी है और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न इसमें सही हुए। दोस्तों हम प्रीवियस ईयर के प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं। टॉप 50 प्लस प्रश्न हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, where is the depreciation account appearing in the trial balance is shown. Option आपके सामने है, deducted from the concern assets, liability side, profit and loss account या फिर ऑल ऑफ these. तो जल्दी बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा deducted from the concern assets, option A जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, debit balance of passbook shows. तो आपको बताना है डेबिट, अ, बैलेंस जो है वो पासबुक का कहाँ शो होता है। Deposit balance, overdraft balance, neither deposit nor draft, overdraft balance, none of these, या फिर आपको बताना है इनमें से इसका क्या सही आंसर होगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ओवरड्राफ्ट बैलेंस। ऑप्शन जो इसका बी है वो सही हो जाएगा, ओवरड्राफ्ट बैलेंस इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, if accounting information is based on facts and it is verifiable by documents it has the quality of. Option है रिलायबिलिटी, कंपेरेबिलिटी, रेलिवेंस या फिर अंडरस्टैंडेबिलिटी। तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। लेखांकीय सूचना तथ्य पर आधारित होती है और ये दस्तावेजों द्वारा सत्यापित की जा सकती है। इसमें निहित गुण होता है रिलायबिलिटी का, यानी कि विश्वसनीयता का। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें हम 50 प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं, ये पार्ट 1 रहने वाला है। तो जल्दी से कमेंट करके बताएं कि दूसरा पार्ट कब तक लाया जाए। अगला प्रश्न है, asset which have a fixed content and the value of asset goes down as the contents are taken out are called. उन संपत्तियों में जिनमें स्थिर मूल्य अंतर्निहित होता है तथा संपत्ति का मूल्य जैसे जैसे उसकी वस्तुएं बाहर कर दी जाती हैं कम होने लगता है कहलाता है। जल्दी बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो ये कहलाते हैं दोस्तों वेस्टिंग एसेट्स। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों हम ये जो आंसर डिस्कस कर रहे हैं ये HPSSC की ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग है। अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट होता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बता देना। और दोस्तों इससे पहले भी हम JOA Accounts का प्रीवियस ईयर का प्रश्न डिस्कस कर चुके हैं, आपने नहीं देखा है तो जल्दी से आप देख सकते हैं हमारे चैनल में जाके।
अगला है which of the following is an external cause of depreciation. तो आपको बताना है इनमें से कौन सा एक्सटर्नल कॉज है डेप्रिसिएशन का, routine repair and maintenance, misuse या फिर ऑब्सोलीन या फिर वेयर एंड टेयर। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑब्सोलीन। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है on early retirement of a bill of exchange who suffer the loss of interest. विनिमय प्रपत्र के जल्दी रिटायरमेंट पर ब्याज की हानि कौन वहन करता है, ड्रॉअर, ड्रॉई, पेई या फिर बैंक। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, ड्रॉअर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है only double sided errors are rectified through suspense account. उचिती खाते के माध्यम से केवल दुतरफा गलती सुधारी जा सकती है। तो ये सही है, आपको बताना है ये वाक्य सही है, फॉल्स है या फिर इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों ये जो है एक फॉल्स स्टेटमेंट है, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, यह एक फॉल्स स्टेटमेंट है। अगला प्रश्न है how many accounting standard have been issued by I C A I. तो आपको सबसे पहले आई सी ए आई की फुल फॉर्म कमेंट में कमेंट करके बतानी है। ऑप्शन है बारह, बाईस, बत्तीस या फिर फोर्टी टू। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा थर्टी टू, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है which method of inventory valuation best matches the cost of goods sold with current replacement cost. माल सूची की कौन सी विधि बीचे बेचे गए माल की लागत के साथ वर्तमान प्रतिस्थापन लागत से उत्तम मेल कराती है? तो ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए। फीफो, लीफो, हीपो या फिर वेटेड एवरेज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा लीफो, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है ग्रॉस ब्लॉक मीन्स। तो आपको बताना है ग्रॉस ब्लॉक का क्या अर्थ है। The block and building of the firm, the written down value of total fixed assets, the total capital value of the firm, the original cost of total fixed assets. इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, the original cost of total fixed assets. तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है present liability of uncertain amount which can be measured reliable by using a substantial degree of estimation is termed as. अनिश्चित राशि की वर्तमान देयता जिसका विश्वसनीय मापन आकलन की ठोस कोटि के द्वारा किया जा सकता है कहलाती है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, प्रोविजन यानी कि प्रावधान इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है in case of discounting the bill discount is calculated for the period between in the dates of. बट्टाकृत bill के संबंध में बट्टे की गणना निम्न तरीकों के मध्य की मध्य की अवधि के लिए की जाती है। तो इसका ऑप्शन होगा B discounting and due date, option B सही हो जाएगा। अगला है Which of the following is not the limitation of accounting. तो आपको बताना है इनमें से क्या लेखांकन की सीमा नहीं है। ऑप्शन है based on accounting conventions, evidence in legal matter, incomplete information, omission of qualitative information. तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन इसका जो बी है वो सही हो जाएगा, यानी कि evidence in legal matter, option B correct हो जाएगा। अगला है at the time of death of a partner firm gets policy amount, surrender value, both A and B या फिर नन ऑफ these. तो इसका जो ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, पॉलिसी अमाउंट इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है in which of following account accounting entries are made at book value of assets and liability. जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा बोथ ए एंड बी, यानी कि partner capital account and partner current account. तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, option C both A and B. अगला है the amount of goodwill brought in by new partner is transfer to old partner in. नए पार्टनर के द्वारा लाई गई ख्याति की राशि को पुराने सॉरी पुराने पार्टनरों को स्थानांतरित किया जाता है। ऑप्शन है new ratio, old ratio, sacrificing ratio या फिर गेनिंग रेशो। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सेक्रीफाइसिंग रेशो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है as per partnership act which of these rights are available to a partner. जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है इक्वल प्रॉफिट, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है at the time of retirement of a partner the existing profit and loss balance is transfer to which account. जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है existing partners capital account, option D सही हो जाएगा। अगला है which of the following should be deducted from the share capital to find out paid capital ज्ञात करने के लिए शेयर पूंजी से निम्न कौन सा घटाया जाना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कॉल्स इन एरियर, ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, यानी कि बकाया मांग इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है which of the following items can not be shown as reserve. निम्न में से किस मद को अनामत के रूप में नहीं दर्शाया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि नन ऑफ these. तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, इनमें से किसी को भी नहीं दर्शाया जा सकता है रिजर्व के रूप में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है buy back of equity shares in any financial year shall not exceed.
आपको बताना है किसी वित्तीय वर्ष में इक्विटी शेयरों की बाय बैक निम्न में से किससे अधिक नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है 25% of fully paid equity share capital, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पूर्ण भरपाई इक्विटी शेयर पूंजी का 25% से। अगला है when two or more companies liquidate to form a new company it is called. जब दो या दो से अधिक कंपनी का विसर्जन होकर एक नई कंपनी बनाई जाती है तो वह कहलाता है। तो दोस्तों वह कहलाता है एमलगमेशन, यानी कि समामेलन। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। एमा एमामगलगेशन जो है, एमलगमेशन जो है इसका सही आंसर होगा, यानी कि समामेलन। अगला है capital redemption reserve is created. क्या कहलाता है कैपिटल जो रिडम्पशन है रिजर्व क्या कहलाता है, यानी कि कैपिटल रिडम्पशन जो है रिजर्व उत्पन्न होता है तो ये कहलाता है voluntarily, legal requirements, both A and B या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा लीगल रिक्वायरमेंट, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, लीगल रिक्वायरमेंट। अगला है the company's nationality is decided by its share holder, registered office, place at books of accounts are kept या फिर नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर होगा रजिस्टर्ड ऑफिस, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है which of the following is not an example of contingent liability. आपको बताना है इनमें से कौन सा एक आकस्मिक देयता का उदाहरण नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो है इंटरिम डिविडेंड, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, अंतरिम लाभांश जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है profit on sale of sinking fund investment will be debited to. निक्षेप निधि निवेश की बिक्री से लाभ को नामे किए जाते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर है sinking fund investment account, option जो सी है वो सही हो जाएगा, निक्षेप निधि निवेश खाते को। अगला है on issue of shares the application money should not be less than. शेयरों को जारी करने में आवेदन राशि निम्न में से कम नहीं होनी चाहिए। तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है five percent of the nominal values of share, option C इसका सही हो जाएगा। अगला है the assets which is not taken under the net assets method of calculation purchase consideration is. वह संपत्ति जिसे गणना की शुद्ध परिसंपत्ति पद्धति के अंतर्गत नहीं लिया गया हो की खरीदी विचारणा है। तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन इसका जो बी है वो सही हो जाएगा, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला है liability of a member in case of private company can be.
किसी निजी कंपनी के मामले में किसी सदस्य की देयता हो सकती है। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, यानी कि लिमिटेड या फिर unlimited, both A and B इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है a company can buy back, एक कंपनी पुनर्खरीद कर सकती है इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर या फिर ए एंड बी दोनों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन जो इसका सी है वो सही हो जाएगा, ए तथा बी दोनों, यानी कि equity share and preference share. अगला है the portion of the share capital which can be called up only the winding up of company is the. Share पूंजी का वह हिस्सा जो कंपनी के बंद होने की दशा में ही मांग किया जा सकता है क्या कहलाता है? इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, रिजर्व कैपिटल इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है to which account profit on sale of investment should be debited to. निवेश बेचने से अर्जित लाभ को किस खाते में नामे किया जाता है? तो आपको बताना है to which account profit on sale of investment should be debited to. इसका सही आंसर है इन्वेस्टमेंट अकाउंट, यानी कि निवेश खाता, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट अकाउंट। अगला प्रश्न है for purpose of redemption of preferences share company can issue. प्रायिकता शेयरों के मोचन के लिए कंपनी जारी कर सकती है, तो क्या करती है इशू? जल्दी से बताइए इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा इक्विटी शेयर, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला है debenture may be issued by a company, किसी कंपनी द्वारा ऋण पत्र जारी किए जा सकते हैं। For cash, for consideration other than cash, as a collateral security. तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा all of these, option D इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है tax jurisdiction is an example of which environment factor. तो आपको बताना है कर क्षेत्राधिकार किस पर्यावरणीय घटक का एक उदाहरण है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए। तो इसका सही आंसर होगा जो कर क्षेत्राधिकार पर्यावरणीय घटक हैं वो हो लीगल का उदाहरण है, विधिक का। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है laissez faire policy is adopted in, मुक्त व्यापार की नीति अंगीकृत की गई है। तो ये अंगीकृत की गई है कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम के द्वारा, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, पूंजीवादी आर्थिक प्रणाली में। अगला है the sector owned by state और सेंट्रल गवर्नमेंट is called. वे क्षेत्र जो राज्य अथवा केंद्र सरकार के स्वामित्व के द्वारा स्वामित्व में लिया गया हो क्या कहलाता है? दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, जॉइंट सेक्टर इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है medium enterprises is one which has investment in plant and machinery not. मध्यम उद्यम वे है जिसमें संयंत्र और मशीनरी में निवेश निम्न में से अधिक नहीं है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पाँच करोड़ से ज़्यादा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है which of the following is not a type of partner. निम्न में से कौन सा एक पार्टनर का प्रकार नहीं है? एक्टिव पार्टनर, सैलरीड, साइलेंट या फिर पार्टनर बाय एस्टोपल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, सैलरीड इसका सही आंसर हो जाएगा, वेतन भोगी। अगला है M R T P act nineteen sixty nine was abolished in. तो आपको बताना है दोस्तों जो एम आर टी पी अधिनियम था इसको समाप्त किया गया। ये जो एक्ट था ये आपको पता है 1969 में आया था और पूछा जा रहा है इसको कब समाप्त किया गया था, तो इसको समाप्त किया गया था 2002 में, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। और आप कमेंट करके बताएँ एम आर टी पी की फुल फॉर्म क्या है और एक्ट किससे संबंधित था। अगला है which of the following is not a method of establishing a limited company. निम्न में से कौन सी एक विधि लिमिटेड कंपनी को स्थापित करने की नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है गुड्स मीन, तो आपको बताना है माल का आशय है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए इसका आंसर। तो गुड्स मीन दोस्तों ऑल मूवेबल प्रॉपर्टी यानी कि सभी चल संपत्ति, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, ऑल मूवेबल प्रॉपर्टी। अगला है policy making is an important part of the process of. नीति निर्माण नियमन प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी प्लानिंग इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है the main security guard of international trade is. अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख सुरक्षा कवच है I M F, World Bank, W T O, I F C. तो दोस्तों the main security guard of international trade is W T O, option C जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला है which of the following is a use of funds. निम्न में से क्या निधि का एक उपयोग है? इंक्रीज इन फिक्स एसेट्स यानी कि स्थिर संपत्ति का बढ़ना, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला है which category of ratios is useful in assessing the capital structure and long term solvency of a firm. अनुपातों की कौन सी कोटि फर्म की पूंजी संरचना तथा दीर्घावधि ऋण शोधन क्षमता के मूल्यांकन में उपयोगी है? तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, लेवरेज रेशो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला है in which costing method the fixed factory overhead are added to inventory valuation. लागत निर्धारण की किस विधि में स्थित स्थिर फैक्ट्री ओवरहेड को माल सूची मूल्यांकन में जोड़ा जाता है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, absorption costing, option B correct हो जाएगा। अगला है the difference between fixed and variable cost has a special significance in. स्थिर और परिवर्तनीय लागत का अंतर निम्न के तैयार करने में विशिष्ट अर्थ रखता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्लेक्सिबल बजट, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है which of the following is not a cash outflow for the firm. निम्न में से क्या किसी फर्म का रोकड़ बहिर्गमन नहीं है? तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, डेप्रिसिएशन इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों पचास प्रश्न हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और जल्दी से कमेंट करें कि जो इसका सेकंड पार्ट है वो कब तक लाया जाए। Thanks for watching, God bless you all.